नमस्कार दोस्तों यूनिकल साउंड में फिर एक बार आप सभी का स्वागत है तो आज का जो टोपिक होगा कुछ आम्प्लिफायर को लेकर आए हैं और यह मार्केट के अंदर काफी सारा मतलब जो है काफी रेस्पोंस भी किया है अच्छा रेस्पोंस जो है किया है और यह सबी जागा में कारीगर साविद हुए हैं कुछ आम्प्लिफायर ऐसे भी हैं जो आपका टूम में रेकोमेडेशन नहीं होता है तो वह भी हम बता दे तो चले दोस्तों ज्यादा देरी ना करते हुए वीडियो के उपर जाएंगे जाने से पहले लाइक कीजिए वीडियो को कॉमेड कीजिए हमारा कॉमेड सेक्षन में कुछ सोजेस्ट करना होगा तो और स्यार तो भाई ज्यादा से ज्यादा स्यार कीजिए और चैनल को सब् पहलाwat अंप्लिफायर है Dino Tech ka B3000 है और इसका जो प्राइश दोस्तों होगा यह 43 से लेके आपका 45 के उंदर आपको मिल जाएगा या फैर फोती के बिप आपको िपीच आपको यह आपको मिल जाएगा अब बात करेंगे दोस्तोंमारा धूसरा आप ली फायर जो POP का MSC 7202 model का यह amplifier है यह हला कि इसका जो है 2 ohm पर recommendation नहीं है लेकिन यह भी जो है इसका price थोड़ा ज़ादा होगा यह professional amplifier है POP के तरफ से है तो इसका price थोड़ा ज़ादा होता है 55,000 से लगे 60 के around आपको मिल जाएगा इसका जो आप्रोक्स price होगा यह 38,000 से लगे 40 के असपास यह मिल जाएगा आपको यह काफी अच्छा amplifier है Studio Master के नाम जाद दिया है मतलों नाम इसका थोड़ा उपर ही रहेगा Studio Master जो है आज तो बहुत साल से हमारा जो है आमारा इंडिया के अंदर काफी जादा product supply भी कर चुका है और यह trustable amplifier होते हैं आप चाहे तो इस से खरी सकते हैं अब देखते हैं दोस्तों हमारा इस लिस्ट का जो है और एक amplifier इसका जो अप्रोक्स प्राइज होगा यह 38 अजा से लगए यह भी वही उसी प्राइज के अंदर आपको मिलेगा जो की एनेक सोडियो का MT 701 है यह जो काफी अच्छा amplifier है एनेक सोडियो का काफी अच्छा है आप चाहे तो इसे खरी सकते हैं एनेक सोडियो अगर बात हो ही रहा है तो इससे इसका जो है और एक मोडल आते हैं नेक सोडियो डी एक्स मोडल यह डी एक्स तीनाजार 3000 प्रो है यह भी अच्छा अप्लिफायर है और इसका प्राइस जो होगा 26,000 के आसपास होगा यह एक तीनाजार वड़ अप्लिफायर है लेकिन यह भी काफाद जो है काफी अच्छा यह काम करता है तो आप चाहे तो इसको भी खरी सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों एनेक सोडियो का और एक एक मोडल VA rx-3000 का मोडल यह भी काफी अच्छा आप्लिफायर जो है यह में खुद भी यूज करता हूं तो आपको तहो मैं काफी चाहब जाब वीडू में इस मोडल के मैं बात कर चुका हो हालाकिbook 3000 नहीं utilise किया हो और 4000 यूज किया हूं तो यह भी इस इस मोडल भी काफी अच्छा है अब चाहे तो इसको खुरी सकते हैं अब आते हैं दोस्तों और एक अम्प्लिफायर जो है CA9 साउंड स्टांडर्ड का CA9 मोडल है और यह भी काफी अच्छा अम्प्लिफायर है इसका जो प्राइस होगा इसमें जो है सेम टू सेम लूड के देखे आपको चलाना पड़ेगा तो ही आपको काफी अच्छा प्रेशर देखने के लिए मिल जाएगा अब आते हैं दोस्तों हमारा इस प्राइस लिस्ट में और एक अम्प्लिफायर जो है एड हो गया है तो इसमें देखिए यह जो है ए इंडिया का अम्प्लिफायर है तो कफी अच्छा अम्प्लिफायर है आप चाहे तो इसको भी खोरी सकते हैं अब आते हैं दोस्तों हमारा सबसे अच्छा अम्प्लिफायर कफी अच्छा अंप्लिफायर आहुजा है आहुजा का जो है बती सो बाला अम्प्लिफायर है कफी साल से लेकर आपका जो है हमारा इंडिया के उंदर बहुत ज्यादा कारीगोर साभीद हुआ है इस कमपनी तो अच्छा अप्लिफायर है चाहे तो आप इसको भी खुरी सकते हैं अब बात कते हैं दोस्तों हमारा जो और एक अम्प्लिफायर है इसका प्राइस जो होगा ट्वेंटी थाउजन्ट से लेकर ट्वेंटी फोर थाउजन्ट के असपास यह लगवक इसी के बीच यह फिर ट्वेंटी सिक्स के भी आसपास यह मार्केट के हिसाब साबको मिल जाएगा SLB-BL9 का मोडल है यह यह काफी अच्छा अम्प्लिफायर है लाइट साउड बीजन का अम्प्लिफायर काफी आच्छे होते हैं अब न्यू न्यू था तो लोग इसको इसके उपर ज़्यादा ट्रॉस्ट नहीं कर रहे थे लेकिन यह जो अप्लिफायर है काफी अच्छा अ अच्छा अंप्लिफायर है SPB 3 तो यह अच्छा है इसका जो प्राइस है 3,000 के आसपास आपको मिल जाएगा यह प्राइस अप्रोक्स प्राइस है तो मार्केट के हिसाब साब देख लीजिए कि इसका प्राइस किया होगा लेकिन हम लोग जो खुरी देते तो इसका जो है 28,000 के आसपास लेकिन अब जो है थोड़ा बड़ गया है थोड़ा नहीं कुछ ज़्यादा ही बढ़ा दिये है इन लोगों ने तो काफी अच्छा अंप्लिफायर है आप चाहे तो इसको खरी सकते हैं तो चलिए आज के लिए इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर इस जो इस ट्रेंजर वालांप लिभार था यह काफी यह लास्ट वीडियो था और यह काफी ज्यादा अच्छा भी था तो चलिए आज कुछ और बात कर लते हैं जैसे कि मीक्सिंग और मास्टरिंग का बात किया था एक वीडियो के अंदर जो आगला वीडियो था उसमें हम ब में कमेंट कीजिए कि उसको प्राक्टिकाली के दिए समझाना चाहिए कि नहीं अगर आप चाहते हैं तो हम प्राक्टिकाली इसको करके दिखाएंगे मिक्सिंग और मास्टरिंग और आप नहीं चाहते तो कोई बात नहीं फिर भी आप इस वीडियो को कैसा लगा किया वीडियो में और और कुछ जानना चाहते हैं तो आप हमारे कॉमेंट सेक्शन में आप कॉमेंट करके जोरू बताएगा नमस्कार धन्यवाद